Hello everyone, welcome to ED-STAT. आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे नेचुरल सिलेक्शन से जुड़ी हुई कुछ कॉन्सेप्ट, ठीक है। सो, अब हम देखेंगे कि नेचुरल सिलेक्शन जो चीज़ें हमने डिस्कस किए थे उसके अंदर क्या आ रहा था कि स्पेसिफिकली यदि हम बात करेंगे नेचुरल सिलेक्शंस में जो जीनोटाइप है किसी भी पॉपुलेशन के अंदर आपको थ्री तीन जीनोटाइप देखने को मिलेगा, ठीक है। एक तो डोमिनेटेड रहेगा, जैसे ह्यूमन हाइट की यदि हम बात करेंगे नॉर्मली उससे ज़्यादा आता है, लेकिन हम तीन मान के चलेंगे। एक डोमिनेटेड जीनोटाइप होता है, ठीक है, जैसे ह्यूमन हाइट की बात करेंगे जो ज़्यादा हाइट वाला रहेंगे, मान लीजिए एट फीट वाला हो गया, ठीक है। और एक रिसेसिव चीज़ें रहेगा जिसको हम स्मॉल ए स्मॉल ए, यदि आपने जेनेटिक्स थोड़े बहुत पढ़े होंगे आपको पता होगा, तो ये हो गया रिसेसिव जीनोटाइप, ठीक है ना। रिसेसिव रहेगा, मान लीजिए दो फुट की हाइट है ना। और एक रहेगा इंटरमीडिएट रहेगा जिसको हम हेटेरोजाइगस फॉर्म भी कहते हैं। ये होमोजाइगस डोमिनेट रहता है, फिर और एक रहता है होमोजाइगस आपका रिसेसिव, और एक रहता है हेटेरोजाइगस। तो नेचर कौन सी टाइप की जीनोटाइप को सिलेक्ट कर रहा है उसके अकॉर्डिंग हम नेचुरल सिलेक्शंस देखा था। नेचुरल सिलेक्शंस में यदि एक होता है स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन। स्टेबलाइजिंग सिलेक्शंस में आप याद रखिए नेचर जो मीन वैल्यू होता है, यानी कि एवरेज जो इंडिविजुअल्स रहेंगे, ना तो ज़्यादा है ना तो लेस है, उस टाइप की इंडिविजुअल्स को प्रमोट करता है, यानी कि सपोर्ट करता है। तो इसलिए जब ग्राफ आप बनाओगे ना, कुछ आपको इस तरीके से ग्राफ मिलेगा, ना तो एक्सट्रीम वैल्यू जिंदा रहेंगे, एक्सट्रीम हाई वैल्यू, ना तो एक्सट्रीम लो वैल्यू, हमेशा इंटरमीडिएट वैल्यू जो है वो जिंदा रहेगा। तो इसलिए कर्व जो है बेल शेप की होता है। फिर उसके बाद हम डायरेक्शनल देखा था। डायरेक्शनल का मतलब था कि नेचर एक ही डायरेक्शंस में चीज़ों को सिलेक्ट करेगा, हो सकता है कि एक्सट्रीम डोमिनेटेड वैल्यू को वो बढ़ावा देगा, ठीक है ना, एवरेज एंड रिसेसिव कैरेक्टर को बढ़ावा नहीं दे रहा है, ऐसा भी हो सकता है। नहीं तो ऐसा भी हो सकता है कि एक्सट्रीम रिसेसिव वैल्यू को बढ़ावा दे रहा है, ना तो एक्सट्रीम डोमिनेंट ना तो एवरेज, ये दोनों को नहीं। तो इसको हम बोलते हैं डायरेक्शनल। डायरेक्शनल के बाद और एक होता है डिसरप्टिव, ठीक है ना। डिसरप्टिव क्या होता है? डिसरप्टिव में एकदम हायर, मतलब कि extreme higher specialised value, extreme lower specialised value को जो नेचर जो है उसको अलाउ करेगा ग्रो करने के लिए, एवरेज वैल्यू को नहीं। तो यहाँ पर ग्राफ जो है डिस डिस्टर्ब्ड हो रहा है, यानी कि ब्रेक हो रहा है बीच में, तो इसलिए हम उसको डिसरप्टिव कहते हैं। तो कौन सी टाइप की जीनोटाइप को नेचर सिलेक्ट कर रहा है वही चीज़ हमने देखा था। और डार्विन के अकॉर्डिंग जो था कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, ठीक है ना। उन्होंने ये बताए थे कि हमेशा वेराइटी जो है नेचर के अंदर प्रेजेंट रहता है। वेराइटी की बात करेंगे तो कुछ इस प्रकार के एक्सट्रीम हायर वैल्यू रहेगा, एक्सट्रीम लो वैल्यू रहेगा और कुछ इंटरमीडिएट वैल्यू रहेगा। उनमें से जब नेचर में कोई बदलाव आता है तो उसके अकॉर्डिंग नेचर किसको सिलेक्ट करेगा, एक्सट्रीम हायर वैल्यू को सिलेक्ट करेगा या एक्सट्रीम लोअर या हायर लोअर दोनों को सिलेक्ट करेगा, इंटरमीडिएट को नहीं, या तो इंटरमीडिएट को सिलेक्ट कर सकता है। तो उसके अकॉर्डिंग कुछ चीज़ें हैं हम समझ लेंगे। एक होता है व्हाट इज़ fitness. Fitness क्या होता है, ऐसा ऑर्गेनिज्म है ना, इस प्रकार के ऑर्गेनिजम्स होना चाहिए दैट इज, जो, जो कि मैक्सिमम जीन उनकी कंट्रीब्यूशंस होगा, ठीक है ना, जो सक्सेसफुल फीडिंग एंड ब्रीडिंग, यानी कि पहला चीज़ तो वो जिंदा रहेगा, फीड करेगा, जिंदा रहेगा तभी तो फीड करेगा ना। जो सक्सेसफुल फीड कर रहा है यानी कि जिंदा रहा है, उसके बाद जो बच्चा पैदा कर रहा है, ज़्यादा बच्चा पैदा कर रही है, ये पहला चीज़ होना चाहिए फिटेस्ट की, है ना। तो ब्रीड करेगा तभी तो उनकी जो जीन है ना आगे की जनरेशन को चला जाएगा, ठीक है। तो मैक्सिमम बच्चा जो एनिमल की केस में जो होता है ना, मैक्सिमम बच्चा पैदा करोगे तो मैक्सिमम जीन जो है कंट्रीब्यूट होगा। उसके बाद जितने भी बच्चा पैदा हो रही हैं, यदि हो सकता है कि ऐसा ऑर्गेनिज्म है, बहुत बच्चे तो बहुत पैदा कर रहा है, लेकिन ये जो बच्चे होते हैं ये रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप तक नहीं जा पाते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं कि बच्चा पैदा हुआ रिप्रोडक्शन करना स्टार्ट करेगा, ऐसा तो नहीं होता है। एक तो जुवेनाइल फेज होता है, उसके बाद रिप्रोडक्टिव फेज होता है, यानी कि पैदा होने से बच्चा पैदा करने तक जो टाइम पीरियड होता है, जैसे ह्यूमन हो गया, कोई एक बच्चा पैदा होने होने से के बाद ही तो बच्चा पैदा नहीं कर पाता है ना, उसको एटलीस्ट तो मतलब कि बायोलॉजिकली फिट होने के लिए तो मतलब कि स्टार्ट होने के लिए, जैसे फीमेल में मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हो जाता है ट्वेल्व टू थर्टीन ईयर में, मेल में थर्टीन टू फोर्टीन ईयर के अंदर एडोलेसेंस स्टार्ट हो जाता है। हालांकि बॉडी फुली मैच्योर होता है इक्कीस साल के बाद मेल एंड अठारह साल के बाद फीमेल में, है ना। <clears throat> लेकिन जो बायोलॉजिकली यदि हम मान सकते हैं कि एक फीमेल जो है इस तरीके से हो सकता है, तो वहाँ तक वो जिंदा रहना ज़रूरी है, रिप्रोडक्टिव एज तक आना ज़रूरी है। उससे पहले यदि मान लीजिए डेथ हो जाएगा तो वो जो ऑर्गेनिजम्स बच्चा पैदा किया था उनका जो जीन उनके बच्चे के अंदर था वो तो आगे की ओर नहीं जा पाए ना। तो इसलिए तो बच्चा तो पैदा करेगा वो ज़्यादा जीन, वन जीनोटाइप वो कंट्रीब्यूट मोर जीन पूल, तो मोर जीन पूल कैसे कंट्रीब्यूट करेगा, रिप्रोडक्शंस करके to the next generation as compare to other genotype. तो उनमें से ये इसको हम देखेंगे कौन सी जीनोटाइप वाला बंदा जो है ज़्यादा सक्सेसफुल रहा है, ज़्यादा फीडिंग कर पा रहा है, ज़्यादा ब्रीडिंग कर पा रहा है, वो जो बच्चा पैदा कर रहे हैं वो भी आगे जनरेशन तक बच्चा मतलब कि रिप्रोड्यूस कर पाएंगे, उसको हम बोलते हैं फिटेस्ट, ठीक है। ये है फिटेस्ट की डेफिनेशंस के बारे में। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, यदि आपने एमएससी एंट्रेंस के लिए तैयारी करना चाहते हो, जनवरी से हमारा क्लास स्टार्ट हो चुका है, आपने ED-STAT एप्लीकेशंस डाउनलोड कीजिए और डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे जो है सारे चीज़ें मिल जाएगा, आपको एकदम क्लास मिल जाएगा, पीडीएफ नोट्स मिलेगा। हम एमसीक्यू यहाँ पे डिस्कस करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे और आप जो भी डाउट रहेगा हम लाइव क्लास के अंदर उसको क्लियर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो EdSTAT में जो मिनिमम प्राइस है क्रैश कोर्स के लिए वो एटीन हंड्रेड रुपीज़ है। यदि आप हो सकता है तो आप एनरोल कीजिए। एनरोल करने के बाद वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएगा। सीपेट के लिए हो गया या एमएससी एंट्रेंस, कोई भी यूनिवर्सिटी एमएससी एंट्रेंस के लिए आप तैयारी करना चाहते हो, कोर्स आपके लिए अवेलेबल है। तो आज के लिए इतना ही है। Thank you.